Hello friends, welcome to the channel homeo gardening. आज हम बात करेंगे BROWN RUST of Wheat के बारे में, जिसे कि leaf rust of Wheat बोला जाता है, भूरा रतुआ या गेहूं की भूरी रोली भी बोला जाता है। ये जैन जनवरी और फरवरी के मंथ्स में जनरली देखने को मिलती है और सबसे पहले इसकी जो अपीयरेंस है वो पत्तों के ऊपर ही होती है। जो Wheat के लीव्स होते हैं या पत्ते होते हैं उनके ऊपर आपको रेडिश ऑरेंज या ऑरेंजिश येलो कलर के पोस्ट्यूल्स छोटे-छोटे देखने को मिलते हैं। ओवल कलर के होते हैं, इधर-उधर बिखरे होते हैं। जैसे पीले रतुए में आपको पीली लाइनें देखने को मिलती हैं, लेकिन भूरे रतुए में आपको भूरे रंग के छोटे-छोटे गोल जो है धब्बे पत्तों की ऊपरी साइड पे देखने को मिलते हैं। तो इसका कारण जो है फंगस ही है, puccinia ट्रिटिसिना recondita नामक फंगस से ये होती है। और अगर हम अपने फसल में ज़्यादा, बहुत ज़्यादा <clears throat> यूरिया का इस्तेमाल करते हैं, मतलब अगर नाइट्रोजन की मात्रा जो है हमारी आ, मिट्टी में ज़्यादा हो जाए तो वो भी एक बहुत बड़ा कारण होता है इस आ, जो wheat rust होने का। तो आज हम बात करेंगे कि होमीयोपैथी में इसे कैसे नियंत्रित किया जा सकता है। देखिए, होमीयोपैथी में इसकी दो मेडिसिन यूज़ होंगी। सबसे पहली मेडिसिन है बेलाडोना 200। ये मैंने आपको STEM rust of Wheat के बारे में भी बताई थी, तो इसमें भी वही मेडिसिन यूज़ होगी, बेलाडोना 200। पिक्चर ऊपर आपको स्क्रीन पे दिख रही है। और अगर खेत में बहुत ही ज़्यादा यूरिया का इस्तेमाल हुआ है तो दूसरी मेडिसिन जो है वो यूज़ होगी अमोनियम कार्बोनिकम। ये दोनों ही मेडिसिन आपको 200 पावर में लेनी है, 200 पोटेंसी में। और वैसे ही 200 मिलीलीटर मेडिसिन 400 से 500 लीटर पानी में डाल के अपने सॉइल की ड्रेंचिंग करनी है। ऐसा आपको एक बार करना। एक बार मिट्टी में ड्रेंचिंग करने के बाद आपको मेडिसिन रिपीट नहीं करनी है। वैसे आप देखेंगे कि एक ही बार में आराम हो जाएगा, मेडिसिन आपको रिपीट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एक बात का ध्यान रखना है कि दोनों में से एक मेडिसिन एक ही टाइम पे यूज़ होगी। अगर तो भूरे रतुए की या wheat rust की शुरुआत है, पत्तियों के ऊपर वाली साइड पे सिर्फ ब्राउन रंग के या भूरे रंग के धब्बे हैं तो आप बेलाडोना 200 यूज़ करेंगे। और अगर बीमारी का एडवांस स्टेज हो गया है, जो रस्ट है वो बहुत बुरे तरीके से फैल गई है और जो रस्ट के निशान हैं वो पत्तियों के ऊपर और नीचे दोनों तरफ देखने को मिल रहे हैं, जिससे फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस में प्रॉब्लम हो रही है, तो फिर आप अमोनियम कार्ब यूज़ करेंगे। लेकिन एक टाइम पे आपको एक ही मेडिसिन यूज़ करनी है और एक बार से ज़्यादा ये मेडिसिन्स यूज़ नहीं करनी। आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन आइकन प्रेस कर दीजिए। Thanks for watching.